अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कीजिए और बराबर में जो बेल आइकन है इसे क्लिक करना ना भूलिएगा, नहीं तो लेटेस्ट रेसिपीज़ के अपडेट्स नहीं मिलेंगे आपको। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो दोस्तों, मैं Zulekha Arfat Zulekha's kitchen dot com से। आज मैं बनाने जा रही हूँ Purani Delhi Style safed butter chicken. आप उसे रोटी, पराठा, फुल्का या लच्छेदार पराठा या बटर नान या फिर Rumali roti किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो। वैसे इनमें से कुछ के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर डाले हैं, आप वहाँ चेक कर सकते हो।
ये चिकन बोनलेस है, 400 से 500 ग्राम ले सकते हैं आप। मैंने 500 ग्राम लिए हैं, बट आप 400 ग्राम भी ले सकते हो। आप चाहें तो हड्डी के साथ वाला चिकन भी ले सकते हो, उसे आपने आधा किलो लेना है। ये थाई पोर्शन है, आप ब्रेस्ट पोर्शन भी ले सकते हो। मैंने मीडियम साइज़ किए हैं, चर्बी निकाल ली है और धो लिया है।
और चिकन में डालिए नमक स्वाद अनुसार, आधा कप दही, गाढ़ी दही और वन टेबलस्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला, आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच भुना हुआ और पिसा हुआ ज़ीरा, आधे से पौना छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर। वैसे ये घर में बना हुआ है, इसकी रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। छः से आठ हरी मिर्चियाँ और एक मुट्ठी कोथमीर को मैंने पीस लिया, वो भी डाल देती हूँ। और एक नींबू है, ये भी डाल दीजिए इसका रस। वैसे हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार लीजिएगा। अगर आपका लेग पोर्शन बोनलेस नहीं है तो दो टेबलस्पून मक्खन भी डाल दीजिए। सारी चीज़ों को मिक्स कीजिए और आधा एक घंटा या दो घंटा जितना आपके पास टाइम हो उतने घंटे के लिए इसे मैरिनेट करने रख दीजिए। आप चाहें तो बाहर भी रख सकते हैं या फ्रिज में भी रख सकते हैं ढक कर। मैं फ्रिज में रख देती हूँ ढक कर। एक से दो घंटे हो चुके हैं मैरिनेट होके चिकन को, तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। एक फ्राई पैन के अंदर एक से दो टेबलस्पून मक्खन मस्का डालिए और उसे थोड़ा सा मेल्ट कीजिए। उसके बाद ये जो सारी चिकन है, जब मक्खन मेल्ट हो जाए तो एक एक पीस लीजिए और उसे आप ये जो फ्राई पैन है इसके अंदर डाल दीजिए। आ, मसाला ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि मसाला हमें प्रिजर्व करना है लेटर यूज़ के लिए। तो एक एक करके इस तरीके से आप सारी चिकन डाल दीजिए। मीडियम आंच पर चिकन को पकाएं और बार-बार उलट पलट कीजिए सो that दोनों साइड से वो चिकन पूरी तरीके से पक जाए और पानी भी पूरी तरीके से ड्राई आउट हो जाए। अच्छा, अगर आप बोनलेस के बजाय चिकन के पीसेस भी लेते हो तो भी कोई बात नहीं, आप पीसेस को इसी तरीके से बार-बार आगे पीछे उलट पलट कीजिए सो that पूरी तरीके से चिकन पीसेस हो जाएं। अगर आपको लगे कि चिकन पीसेस फुल्ली ऐसे खुले में नहीं पक पा रहे हैं और टाइम लग रहा है तो आप क्या कीजिए, ढक कर पका लीजिएगा। चलिए ये देखिए कितना ड्राई आउट हो चुका है। मैं बार-बार उलट पलट कर रही हूँ और ऑल द मोस्ट पूरी तरीके से ड्राई आउट हो चुका है और चिकन भी हो चुकी है बाय दिस टाइम. तो मैंने बिल्कुल भी ढाका नहीं है, आपने देखा, लेकिन मेरी चिकन पूरी तरीके से हो चुकी है। तो अब ये पूरी तरीके से ड्राई आउट हो जाए तो चूल्हा बंद कर दीजिए। मैं चिकन को ग्रिल भी कर रही हूँ। इस तरीके से सीख के अंदर डालकर मैं इसे सेक लूँगी डायरेक्टली गैस के ऊपर। अगर आपको ये स्टेप नहीं करना है तो जब आप चिकन को फ्राई पैन के अंदर फ्राई करते हैं उसी टाइम पे आगे पीछे दोनों साइड से उसे थोड़ी लाल कर लीजिए और थोड़े स्पॉट्स आना शुरू हो जाए चिकन के ऊपर तो बंद कर दीजिएगा। पर मैं तो चिकन को ग्रिलिंग प्लेट रखकर डायरेक्टली फ्लेम के ऊपर ग्रिल कर रही हूँ। इस तरीके से बार बार इसे घुमाते रहिए ये सीख को, सो दैट सब जगह से उसे थोड़ा सा ये जो एक इफ़ेक्ट आता है चार्ड इफ़ेक्ट, वो उस तरीके से आ जाए। अगर आपके पास सिगड़ी है कोयले की, उसके ऊपर आप कोयले के तंदूर के ऊपर ग्रिल करना चाहते हो तो तो बहुत ही अच्छी बात है। डायरेक्टली मैरिनेट करके ये सीखों के अंदर डालकर डायरेक्टली आप उसे ग्रिल कर लीजिए। चलिए ये पूरी तरीके से मेरे हो चुके हैं, मैं इसे साइड पर रखती हूँ। देखो कितनी खूबसूरत लग रही है ग्रिल होके। इसमें 115 ग्राम गाढ़ी दही है और 115 से 20 ग्राम हमारी जो फ्रेश क्रीम आती है वो है। ये पैकेट की आप चाहें तो हमारी फ्रेश मलाई आती है दूध के ऊपर की ले लें और दोनों को बहुत अच्छे से इस तरीके से मिक्स करके क्रीमी टेक्सचर बना लीजिए और साइड पर रख दीजिए। अब एक फ्राई पैन के अंदर वो जो हमने मैरिनेट जो मसाला था वो साइड पर रख दिया था वो डाल दीजिए उसके अंदर और इसे बहुत अच्छे से फ्राई कर लीजिए। रोस्ट करना है, जो कच्चेपन की खुशबू है ये मसाले की ये चली जाए, बस बस उतने तक ही आपको इसे फ्राई करना है। अगर फ्राई पैन के अंदर भी कुछ मसाला और मक्खन रह गया हो मस्का तो वो भी डाल दीजिए, मिक्स कर दीजिए और समझिए ना तकरीबन तीन से पाँच मिनट के दरमियान तक इसे मीडियम आंच पर रखकर भून लीजिए सो दैट कच्चापन सारा चला जाए इसका। चूल्हा बंद कर दीजिए जब रोस्ट हो जाए या कहिए कच्चेपन की खुशबू चली जाए। अब इसमें डाल दीजिए जो हमने चिकन भून के रखी थी सारी डाल दीजिए इसके अंदर,
मिक्स कर लीजिए। वन फोर्थ से आधा छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला डाल दीजिए।
जो दही और मलाई को फेंट के रखी है वो भी सारी डाल दीजिए। लेकिन याद रहे चूल्हा इस समय बंद है और दो तीन मिनट के बाद आपने ये दही और ये डालना है। ये डालकर भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। वैसे डिश का नाम butter chicken है तो बेशक बटर तो डलेगा ही। सो ये मैं 50 से 60 ग्राम मस्के को पिघाल कर डाल रही हूँ और उसे भी मिक्स कर लीजिए अच्छे से। अब चूल्हा फास्ट आंच पर चालू करके इसे सिर्फ एक से डेढ़ मिनट तक ही पकाइए और जब ये एक से डेढ़ मिनट हो जाए तो चूल्हे को बंद कर दीजिए। याद रहे फास्ट आंच पर पकाना है आपने।
एक से डेढ़ मिनट हो चुकी है तो मैं चूल्हे को बंद कर देती हूँ। साइड बाय साइड मैंने कोयलों को गर्म करने रखा था तो इसमें एक मैं कटोरी रख देती हूँ, उसके ऊपर ये गर्मा गर्म लाल करा हुआ कोयला रख देती हूँ और घी या मस्का डालकर ऊपर डाल दीजिए ये कोयले के ऊपर और क्विकली बंद कर दीजिए, ढक दीजिए इसको किसी भी ढक्कन से और उसके ऊपर वज़न रख दीजिए और उसे 15 से 20 मिनट ऐसे ही रहने दीजिए। 15-20 मिनट के बाद कोयले को फेंक दीजिए और ये आपका रेडी हो चुका है safed butter chicken. एक से दो पॉइंट शेयर करनी थी। जब हम चूल्हा बंद होने के बाद चाट मसाला डालते हैं वो आप वन फोर्थ टी स्पून ही डालिए, फिर सारा एंड में चख लीजिए। अगर ज़रूरत लगे तो वन फोर्थ टी स्पून और डालिए, बट मैंने आधा टीस्पून ही डाला है। एंड में जब हम दही जो मिक्स करके डालते हैं क्रीम के साथ, दही कोशिश कीजिएगा कि खट्टी ना हो। अगर बाय मिस्टेक आपसे खट्टी आ जाती है और आपका जो ग्रेवी है ज़्यादा खट्टा हो जाता है तो आप क्या कीजिए, एक से दो टेबलस्पून जो फ्रेश क्रीम है उसे फेंट कर मिक्स कर कर डाल दीजिए। तो ये है Purani Delhi Style safed butter chicken. मैं इसे लच्छेदार पराठे के साथ खा रही हूँ, आप किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो। अगर आप बनाएं तो हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।